आज हम देखने वाले हैं एडिशन ऑफ टू नंबर्स का प्रोग्राम, ठीक है, कि Python में हम कैसे परफॉर्म करते हैं, ठीक है। जैसे हम अदर प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस में करते हैं एडिशन का प्रोग्राम, वैसे ही हम सेम करेंगे, ठीक है। तो देखो, सबसे पहले हम हैशटैग यूज करेंगे कमेंट के लिए, ठीक है। इससे क्या पता चलेगा कि हमारा कोड किस चीज का है, ठीक है। तो देखो, यहां मैं लिख दूंगी program for addition of two numbers, ठीक है। अब देखो, सपोज मैंने कोई एक वेरिएबल लिया a is equals to two, ठीक है, और एक वेरिएबल लिया b is equals to three, ठीक है, और एक सम वेरिएबल लिया, ठीक है, और इसमें मैंने परफॉर्म कर दिया a plus b, ठीक है, और उसको करवा दिया, किसे प्रिंट करवाऊंगी मैं, प्रिंट कौन सा फंक्शन, सम, ठीक है। देखो इसमें क्या किया मैंने, a is equals to two, तो a जो वेरिएबल है हमारा किस टाइप का हो गया, इंटीजर टाइप का। कैसे पता चला हमें यहाँ पर, देखो बाकी जो अदर प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस है जैसे सी, सी प्लस प्लस, जावा, इसमें हम क्या करते हैं, डेटा टाइप डिक्लेयर करते हैं, ठीक है। लेकिन Python जो प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है उसमें हमें डेटा टाइप डिक्लेयर करने की जरूरत नहीं पड़ती है। तो रन टाइम पर मीन्स एग्जीक्यूशन टाइम पर ही क्या करता है, हमारा जो इंटरप्रेटर है, यूजर ने जो भी वैल्यू दी है पर्टिकुलर वेरिएबल को, वो किस टाइप का है, ठीक है, तो वो ऑटोमेटिकली डेटा टाइप पता कर लेता है, ठीक है। जैसे मैंने यहाँ लिखा है a is equals to two, ठीक है, मीन्स क्या हुआ, इक्वल टू मीन्स क्या है, असाइनमेंट ऑपरेटर, ठीक है। तो टू, टू जो वैल्यू है वो कहाँ पर चली गई, ए में। ए क्या है हमारा वेरिएबल, ठीक है, और b is equals to three means three जो वैल्यू है, ये जो थ्री वैल्यू है वो किसमें मैंने असाइन करवा दी, b में, तो b की वैल्यू कितनी हो गई, थ्री। और सम, सम क्या है, एक वेरिएबल, ठीक है, मैंने आपको बताया था वेरिएबल क्या होते हैं, ठीक है, जैसे जब मैंने आइडेंटिफायर बताया था, ठीक है, तो सम क्या है, सम की जगह आप कुछ भी यूज कर सकते हो, ठीक है, कोई भी वेरिएबल अपने मन से ले सकते हो, एडिशन ले सकते हो, एड ले सकते हो, ठीक है। मैंने सम वेरिएबल लिया है, इक्वल टू मैंने लिखा ए प्लस बी, मतलब ए प्लस बी का जो भी आउटपुट आएगा वो किस वेरिएबल में जाएगा, सम नाम के वेरिएबल में, और सम में जो भी इसकी वैल्यू आएगी फाइनल वो प्रिंट हो जाएगी हमारी आउटपुट स्क्रीन पर, ठीक है। तो ए, ए की वैल्यू है टू प्लस बी, बी की वैल्यू है थ्री, ठीक है। अब इसको हम रन करेंगे करंट फाइल को। जैसे ही मैंने इसको रन किया तो देखो यहाँ पर इसका आउटपुट आ गया फाइव, ठीक है। इस टाइप से हम इसमें प्रोग्रामिंग करते हैं। और Python में क्या है, हमने बिना डेटा टाइप के हमारा कोड रन कर लिया, ठीक है।